दोस्तों, हम इस वीडियो में जानेंगे कि 60 साल पेंशनर्स जो लिस्ट होती है 2023 और 24 की, आप किस प्रकार से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, इस लिस्ट में थोड़ा सा अपडेट कर रखा है, तो सो इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या इसमें अपडेट है। फिलहाल दोस्तों, पहले जो अपडेट था थोड़ा सा अलग था, लेकिन इस समय जिन भी पेंशनधारियों की किस्तें आई हैं उनका स्टेटस पूरी तरी से तरीके से अपडेट कर दिया गया है। तो दोस्तों, आपको कैसे निकालना है इस लिस्ट को, तो सबसे पहले अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जो कि मैंने ओपन कर रखा है। आपको सर्च बॉक्स में लिखना है sspy। आपको सिंपल लिखना है S S P Y. S S P Y लिखेंगे और सर्च करेंगे। अब आप देखेंगे कि आपको ऊपर मिल जाता है यूपी पेंशन स्कीम, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो जाता है। उसके बाद आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। अब आप देखेंगे यहाँ पर आपको मिल जाता है वृद्धावस्था पेंशन और उसके नीचे आपको मिलेगा योजना के विषय में। तो आपको क्लिक करना है योजना के विषय में। तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो जाता है। देखिए, अब आपको ऊपर की तरफ स्क्रॉल कर लेना है। आप देखिए यहाँ पर लिखा है पेंशनर्स सूची, तो आपको देखने को मिल जाएगी पेंशनर्स सूची 2023 और 24। तो आपको इसी पर क्लिक कर देना है। आप दोस्तों जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको यहाँ पर जनपद मिल जाता है। तो सबसे पहले आपको जनपद को सिलेक्ट करना है। तो चलिए हम कोई भी एक जनपद को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर क्लिक किया। अब जैसे ही आप अपने जनपद को सिलेक्ट करेंगे, अब जनपद को सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको देखने को मिलता है वृद्धावस्था पेंशन ग्रामीण क्षेत्र विकास खंड बार सारांश। और उसके बाद चलिए नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं। अब आपको यहाँ पर मिलेगा वृद्धावस्था पेंशन शहरी क्षेत्र, यानी ऊपर का जो है वो ग्रामीण क्षेत्र का है और नीचे शहरी क्षेत्र का है। तो दोस्तों अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तो आपको अपने नगर निकाय को सिलेक्ट करना है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र के हैं तो आपको अपना विकास खंड सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों चलिए मैं क्षेत्र ग्रामीण क्षेत्र से हूँ तो मैं ग्रामीण क्षेत्र से इसे सेलेक्ट करूँगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन पर मिल जाता है क्रमांक, उसके बाद मिलता है विकास खंड। तो आपको यहाँ पर विकास खंड को सिलेक्ट करना है। तो हम एक विकास खंड कोई भी सिलेक्ट कर लेते हैं। आप दोस्तों जैसे ही विकास खंड सेलेक्ट करेंगे तो आपके विकास खंड में जितनी भी ग्राम पंचायत हैं उनकी सूची आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए हम कोई भी एक ग्राम पंचायत को सिलेक्ट करेंगे।
तो चलिए हम यहाँ पर एक ग्राम पंचायत को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब ग्राम पंचायत को आप जैसे सेलेक्ट करेंगे तो ग्राम पंचायत में जितने भी पेंशनर्स हैं, जितने भी पेंशनधारी हैं, उन सभी का नाम देखिए यहाँ पर आना है। सॉरी, यहाँ पर सबसे पहले जैसे मान लीजिए आपका ग्राम पंचायत होती है तो आपके ग्राम पंचायत में कुछ अलग-अलग गांव भी होते हैं, तो उन गांव की भी लिस्ट आपको देखने को मिल जाती है कि आपके गांव में और आपके ग्राम पंचायत में कितने गांव लगते हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा मकरंदपुर जो भी हो, और ये तीन गांव यहाँ पर दिए हुए हैं। आप अपने अनुसार जो आप जिस गांव में रहते हैं उसे आपको सेलेक्ट करना है। तो चलिए हम किसी एक को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे, अब आप देखेंगे कि यहाँ पर जो सूची है आपके सामने आ चुकी है। आपको जो पेंशनर्स हैं उसके सबसे पहले रजिस्ट्रेशन संख्या मिल जाती है, पेंशनर्स का नाम मिल जाता है, उनके पिता का नाम, लिंग, आयु वर्ग और मोबाइल नंबर भी देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको क्रमांक मिल जाता है, रजिस्ट्रेशन संख्या, पेंशनर्स का नाम, पिता का नाम, लिंग, आयु वर्ग, मोबाइल नंबर, पेंशनर्स का पता यहाँ पर शो नहीं हो रहा है और धनराशि दो देखने को मिल जाती है। उसके बाद सबसे लास्ट में आपको मिलता है ट्रांजैक्शन की स्थिति। तो साफ-साफ यहाँ लिखा है कि आपके आधार लिंक बैंक खाते में वृद्धा पेंशन की धनराशि सफलतापूर्वक हस्तांतरित की गई है, कृपया अपने आधार लिंक खाते को चेक कराएं। तो जो भी आपका खाता है उस खाते में इसका स्टेटस भी दिखा रहा है कि आपकी पेंशन पहुंची है या नहीं पहुंची है। तो ऊपर की तरफ चलिए मैं स्क्रॉल कर लेता हूं और जितने भी आपके विलेज में जो पेंशनधारी हैं सबकी लिस्ट आप यहां पर देख सकते हैं और उनका जो स्टेटस है, जो पेमेंट रिलीज स्टेटस है, वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं। फ़िलहाल दोस्तों सिक्योरिटी के वजह से मैंने इसे ब्लर कर रखा है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो आप अपने ग्राम पंचायत, कस्बा या अपने शहर का जो लिस्ट है वो इस प्रकार से निकाल सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे और भी आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिलता रहे। दोस्तों फिर मिलेंगे नए टॉपिक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।